जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, दीपावली का त्यौहार हिंदुओं के लिए बहुत ही मुख्य त्यौहार होता है, क्योंकि इस दिन भगवान श्री राम रावण का वध करके माँ सीता जी और भाई लक्ष्मण के साथ अयोध्या वापस लौटे थे और इसी खुशी में सारे अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाकर उनका स्वागत किया था। अब देश भर में दीपावली का पर्व बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस बार दीपावली चार नवंबर की है और ये चार नवंबर बहुत ही अच्छे शुभ योग भी बढ़ रहे हैं। दीपावली अमावस्या के दिन मनाई जाती है और अमावस्या का जो दिन होता है वो अंधेरे का दिन होता है, यानी उस दिन चाँद नहीं होता, चाँद नहीं निकलता है, तो पूर्ण अंधेरा इस दिन होता है। लेकिन इस दीपावली, प्रत्येक दीपावली, इस दीपावली का पर्व रोशनी से पूरे भारत को भर देता है। अब इस दीपावली पर बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं, बहुत अच्छे शुभ संयोग बन रहे हैं। ग्रहों की युतियां, ग्रह नक्षत्रों की युतियां बहुत अच्छी बनी हुई हैं और ऐसे में अगर आप इस दिन कुछ ये ऐसे उपाय कर ले तो आपके लिए बहुत लाभदायक स्थितियां बन सकती हैं। दीपावली पर दीपक जलाना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है और दीपों का ही ये पर्व है। दीप हमारे यहाँ दीपों से ही दीपावली मनाई जाती है। तो इस दीपावली पर आपको किस तरह के दीपक, कहाँ-कहाँ दीपक आपको लगाने चाहिए और क्या उपाय आप कर सकते हैं, माँ लक्ष्मी को कैसे प्रसन्न करते हैं, ये सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। योगों के बारे में भी जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल का साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। दीपावली का जो दिन होता है ये एक सिद्ध दिन होता है। इस दिन बहुत अधिक उपाय, तंत्र, मंत्र, क्रियाएं, ये सब कुछ किया जाता है और इन सब इन सभी चीज़ों का जो प्रभाव है वो बहुत ही जल्दी आपको अपने जीवन में देखने को मिलता है। इसीलिए इस दिन का इस्तेमाल इतना ज़्यादा किया जाता है। एक होली का पर्व होता है, उसका भी इतना ही महत्व होता है। इन दिनों में सबसे अधिक उपाय किए जाते हैं और दीपावली का पर्व ये तो माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का है और माँ लक्ष्मी सभी को चाहिए। हर कोई माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहता है, ऐसा कोई नहीं होगा जो माँ लक्ष्मी को प्रसन्न ना करना चाहे। तो आज ये दीपावली की जो रात होगी, आप अपने घर के अलावा ऐसी कुछ जगह है जहाँ पर आपको दीपक जलाने चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। साथ में कुछ माँ लक्ष्मी के हम उपाय भी जानेंगे कि माँ लक्ष्मी के वो कौन से उपाय हैं जो आपके लिए बहुत ही उत्तम हो सकते हैं। पहले योग की बात कर लें। ये दीपावली का पर्व बड़े शुभ योगों में आया है। इस दिन चार ग्रहों का चतुर्ग्रही योग बना हुआ है। चंद्रमा, मंगल, बुध और सूर्य, ये सभी शुक्र की राशि तुला राशि में है, तो चतुर्ग्रही योग बन गया। साथ में मंगल और सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी बना हुआ है। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी रहेगा।
और कुंभ राशि के राशि के जो स्वामी हैं वो शनिदेव हैं, जो कि मार्गी स्थिति में बैठे हैं, धन के स्वामी के साथ, गुरु के साथ, वो भी मार्गी स्थिति में है। तो उन दोनों की भी युति हुई है और कुंभ राशि के लोगों के लिए ये युति बड़ी ज़बरदस्त होने वाली है। यानी भाग्य भाव में तो आपके चार ग्रह बैठे हुए हैं और बारहवें भाव में धन के स्वामी राशि स्वामी के साथ बैठे हुए हैं। तो ये इन योगों में अगर कुंभ राशि के जातक इन उपायों को कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपका कर्म के आधार पर भी आपको अच्छे लाभ मिलेंगे, धन के स्वामी का आशीर्वाद आपके ऊपर रहेगा और ये जो बुधादित्य राजयोग आपके भाग्य भाव में बना है ये आपको ज़बरदस्त लाभ भी देगा। तो इन सब आपके लिए जो ये योग हैं ग्रहों के, ये बहुत ही शुभ हैं। इन योगों में ये दीपावली आपके लिए एक लाभदायक दीपावली रहेगी, धन संपदा को बढ़ाने वाली। बस इन उपायों को कर ले। अब दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है, भगवान गणेश की की जाती है, अपने आभूषण का भी पूजन किया जाता है। तो इस दिन आप एक तो तेरह दीपक या छब्बीस दीपकों के मध्य एक तेल का दीपक रखकर उसकी चारों बत्तियों को प्रज्वलित करना है। चार मुखी दीपक आपको जलाना है, या तो चार मुखी जलाना है या फिर सात मुखी जलाना है। ये इन दोनों में से कोई सा एक आप जला सकते हैं दिवाली के दिन। और ये माँ लक्ष्मी को बहुत ही प्रसन्न होता है। अगर सात बत्तियों वाला मिल जाए, ये आप खुद से बना सकते हैं, सात बत्तियों वाला या बाजार में मिल जाता है। बत्तियों वाला दीप अगर आप जलाते हैं तो माता प्रसन्न होती है, माता बहुत प्रसन्न होती है अगर आप ऐसे बत्तियों वाला दीपक जलाते हैं, क्योंकि सात मुखी दीपक बहुत ही शुभ माना जाता है और नौ मुखी दीपक उससे भी ज़्यादा शुभ माना जाता है। इसीलिए आपके लिए ये उपाय बताया गया है। तो आप सात मुखी भी जला सकते हैं, नौ मुखी भी जला सकते हैं माँ लक्ष्मी की इस पूजा में। और ये जो दीपक है ये घी का दीपक होना चाहिए, इसमें घी होना चाहिए। इसको जलाने से बहुत जल्दी धन लाभ के योग बनते हैं, आर्थिक मामलों में उन्नति होती है, बहुत ही शुभ रहेगा। इसके अलावा जो आपके घर की देहली है, जिसको देहली बोलते हैं, देहरी बोलते हैं, जहाँ घर में आगमन होता है, जो मुख्य द्वार होता है, उसकी पूजा करना बहुत शुभ होता है। तो अपनी घर की दहलीज की पूजा जरूर करें। कहते हैं दहलीज में सभी देवी और देवताओं का वास भी होता है, जो हमारे घर में बुरी शक्तियों को प्रवेश नहीं करने देता है। तो अपने घर की दहलीज के सामने आसपास घी का दीपक लगाएं और उसकी पूजा अर्चना भी करें, जिससे आपके घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश सरल हो जाए। माँ लक्ष्मी बड़ी आसानी से आपके घर में प्रवेश कर जाएं। तो उसे सुंदर बनाएं अपने घर को।
माँ लक्ष्मी को सफ़ाई बहुत पसंद होती है, इसीलिए इस दीपावली पर सभी अपने घर की साफ़ सफ़ाई करते हैं और रंगोली बनाएँ, अपनी दहलीज पर ही रंगोली बनाएँ, आसपास स्वास्तिक के चिन्ह ज़रूर बनाएँ। जब आप रंगोली बनाते हैं तो स्वास्तिक के चिन्ह ज़रूर बनाएँ। आप चाहें तो मुख्य द्वार के दोनों तरफ आप दीवार पर बना सकते हैं, वरना आप नीचे तो बना दें और उसके ऊपर चावल की ढेरी भी बना दें। अब वहाँ पर आप उस ढेरी के ऊपर अगर आप एक सुपारी रख दें तो निश्चित रूप से माँ लक्ष्मी का आगमन तो होगा ही, धन लाभ भी होगा। माँ लक्ष्मी को ये चीज़ें बहुत पसंद होती हैं। अब हम आपको बताएँगे एक एक करके कि कौन सा दिया आपको कहाँ जलाना है। तो एक दीपक आप माँ लक्ष्मी की पूजन में जलाएँगे, दूसरा आप अपने घर में तुलसी के पास रखेंगे और जो तीसरा दीपक होगा वो अपने घर का जो मेन गेट है उसके बाहर रखेंगे। एक दीपक आप पीपल के पेड़ के नीचे रखेंगे। पीपल का पेड़ जहाँ मंदिर के आसपास जहाँ भी हो वहाँ पीपल के पेड़ के नीचे रखेंगे। एक दीपक आप किसी आपके घर के आसपास जो मंदिर है वहाँ लेकर जाएँगे। एक दीपक आप जहाँ आप कचरा रखते हैं अपने घर का वहाँ कचरे वाले स्थान पर रखेंगे। एक दीपक आप अपने बाथरूम में रखेंगे और एक दीपक आप अपने घर की मुंडेर पर रखेंगे। बाकी और एक दीपक आप दीवारों पर रखेंगे, खिड़की पर रखेंगे और एक अपनी छत पर रखेंगे। और एक जो आपके घर के आसपास का जो चौराहा होगा, जो आपके घर के नज़दीक चौराहा पड़ता है, उस चौराहे पर आप एक दीपक रख कर आएँगे। इसके ये जो दीपक हैं, ये सभी दीपक आपके लिए एनर्जी देने वाले, नकारात्मकता को नष्ट करने वाले, माँ लक्ष्मी के आगमन का प्रतीक माने जाते हैं। ये दीपक आपके घर परिवार में सुख समृद्धि लेकर आने वाले दीपक माने जाते हैं। इसीलिए इन सभी जगहों पर आपको इस दीपावली के दिन दीपक ज़रूर रखना है। इन दीपकों का प्रभाव आपको बहुत ही शीघ्र देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।